Hello everyone, I welcome you all once again to this channel Prabhavi competition hub में सबका स्वागत करता हूं एंड उम्मीद करता हूं कि आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे, अच्छे से आपकी तैयारी चल रही होगी। गाइस, जो हमने क्राउन पब्लिकेशन की बुक स्टार्ट की है उसमें हमारा uh, अगला वीडियो है ये। ये सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है उन एस्पायरेंट्स के लिए जो कि B S S C, B P S C या फिर बिहार से रिलेटेड कोई भी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं जहाँ पे बिहार का जीके पूछा जाता है, उनके लिए एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है। bpsc के लिए तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रीज़न बीइंग कि इसमें खाली आपका पीटी ही कवर नहीं होता है। This book is very handy for those who are preparing for mains also, specifically if you talk about bpsc। ठीक है, तो bpsc के लिए एक कह सकते हैं कि बूस्टर होगा ये। इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे rise and spread of Jainism and Buddhism in Bihar. सोच सकते हैं आप, हमारी धरती पे, बिहार की धरती पे दो दो इतने बड़े रिलीजन जो है यहाँ पे डेवलप्ड हुए हैं, यहाँ पे ग्रो किए हैं और फर्दर यहाँ से पैन इंडिया इनका एक्सपेंशन हुआ है, jainism and buddhism. तो इंट्रोडक्शन की बात करें तो छठी शताब्दी बीसी की बात करें तो बिहार की धरती पे लगभग 62 रिलीजियस सेक्ट्स देखे गए थे मिड गंगेटिक प्लेन में, और वहीं पे हमारा बिहार भी पड़ता है। And the fertile soil of Bihar has unique distinction of giving birth of Mahavir, Mahavir जो कि jainism के फाउंडर थे। इसके अलावा पुराना कश्यप, घोसला, अजीत केसकंबलिन और पकुधा कचयाना, संजय बेलाथी पुत्ता और गौतम बुद्धा जैसे बड़े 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 नामचीन नामों को, पर्सनालिटीज़ को जन्म दिया है इस धरती ने। तो ये धरती बहुत फर्टाइल है। Of these numerous sects, Jainism और buddhism जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं, बिकॉज इनका जो है पैन इंडिया और पैन क्या वर्ल्ड में भी फैले, ये तो वर्ल्ड में भी buddhism की खासकर बात करें तो इसके फॉलोअर आज भी वर्ल्ड में हैं। ठीक है, and they emerged as the most potent religious reform movements. तो ये मूवमेंट्स किस तरीके के थे? रिलीजियस रिफॉर्म से मतलब ये है कि just before Jainism and Buddhism, या फिर इसके पैरेलल ही कह सकते हैं, ब्राह्मणिज्म काफ़ी ऊपर आगे बढ़ रहा था, जिसमें वैश्यों को और शूद्रों को काफ़ी दिक्कत आ रही थी, क्योंकि ब्राह्मणिज्म जो था वो ब्राह्मणों का हो चुका था और ब्राह्मण जो है काफ़ी ज़्यादा इसमें गलत सलत चीज़ें ऐड कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं निकलना था इससे। नॉट ओनली ब्राह्म ब्राह्मण की ये डोमिनेंट था ये, इसमें क्या था दिक्कत इनको भी, राजपूतों को भी ज़्यादा आ रही थी, क्षत्रिय जो कहते हैं, क्षत्रिय। तो एक्चुअली क्या है, गौतम बुद्धा भी एक क्षत्रिय ही थे, ठीक है, तो इनको भी दिक्कत आ रही। तो अपर कास्ट की बात करें जिसमें ब्राह्मण और क्षत्रिय आता है, तो उसमें ब्राह्मण ही डोमिनेट कर रहा था, क्षत्रिय को भी दिक्कत आ रही थी। तो कहीं ना कहीं इन्होंने सोचा कि यार इस पार्टिकुलर ये जो इतनी सारी मिथ्या इसमें फैली हुई है, गलत सलत चीज़ें आ गई हैं, है ना, बलि देना, ब्राह्मण का स-, अ, मतलब एक अलग ही वर्चस्व होना सोसाइटी पे, ये सब अच्छा नहीं लग रहा था बाकी लोगों को। तो कहीं ना कहीं इसी को ख़त्म करने के लिए गौतम बुद्धा और जैन जैसे लोग आगे आए और अपना खुद का रिलीजन ले आए रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट के थ्रू। तो एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था इसका। अब देख लेते हैं jainism को थोड़ा डिटेल में। तो jainism की बात करें तो ओरिजिन जो है jainism का ये होता है बहुत पुराना है, बहुत पुराना है। इसके चौबीसवें तीर्थंकर तो महावीर थे, तो इससे पहले तेईस रह चुके थे। और एवरेज अगर उनका एज अगर आप पचहत्तर या फिर सत्तर साल भी मानो तो इतना पुराना ये हो जाता है, काफ़ी पुराना था ये। The Rig Vedic hymn mention Rishabh, Rishabh और अरिस्त, Aristanemi, two of the Jain Tirthankaras, ठीक है, ऋग्वेद में मेंशन किया जाता है इसको। एंड, uh, ऋषभ नाथ जो थे, जिनको आदिनाथ भी कहा जाता है, he was the first Tirthankar Rishabhnath, ठीक है। तो ये सवाल भी आता है, who was the first Tirthankar of jainism, तो ये थे, ये थे ऋषभनाथ, जिसको आदिनाथ भी कहा जाता है। टोटल चौबीस तीर्थंकर थे, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। जो इनिशियली जो कह सकते हैं first twenty two are unknown to history, इनके बारे में इतना डिटेल में नहीं है कहीं भी। द ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकर आवाज पार्श्वनाथ, इनके बारे में थोड़ा डिटेल में है। क्यों? क्योंकि इनको माना जाता है कि ये जो है ये महावीरा के ढाई सौ साल पहले तक, ये ढाई सौ साल पहले महावीर के ये तीर्थंकर हुआ करते थे और ये तेईसवें तीर्थंकर थे। ही हैड रियल एग्जिस्टेंस, इनका रियल एग्जिस्टेंस है और इनके साक्ष्य भी हैं, मतलब इनके बारे में मेंशन भी है। तो इनके बारे में थोड़ा डिटेल में जाने पार्श्वनाथ के बारे में, तो he was son of king Ashwasena. Ashwasena जो कि बनारस का किंग था, उसके ये पुत्र थे। His four main teachings were non injury, जिसे अहिंसा कहते हैं हिंदी में, नॉन लाइंग जिसे सत्य कहते हैं, नॉन स्टीलिंग को हम अस्तेय कहते हैं और नॉन पोसेशन को हम अपरिग्रह कहते हैं। ये चार इनके थे, चार इनके थे, बट महावीर ने इसमें पांचवा ऐड कर दिया, पांचवा ऐड किया इसमें, जिसका नाम था ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य इसमें महावीर ने ऐड किया। तो ये भी सवाल बनता है कि महावीर ने इसमें कौन सा ऐड किया था, तो ऑप्शन दे देगा इसमें आपको, ये, ये चारों ऑप्शन दे देंगे, महावीर ये ब्रह्मचर्य भी दे देगा। तो आपको पता होना चाहिए कि इनिशियल जो फोर थे वो पार्श्वनाथ की देन थी, ठीक है, पार्श्वनाथ की देन थी, इनकी टीचिंग थी, और पांचवा जो ब्रह्मचर्य है वो महावीर ने ऐड किया था। तो महावीर सबसे इम्पोर्टेंट हो जाते हैं बिकॉज ये जो है इन्होंने jainism को मतलब प्रकाष्ठा पे पहुंचाया, ठीक है। तो इनका जन्म हुआ था 540 बीसी में। बीसी मतलब बिफोर क्राइस्ट, क्राइस्ट के जन्म से पहले। क्राइस्ट का जन्म माना जाता है कि एक, एक साल को हुआ था, ठीक है। और इससे पहले के ईयर बीसी कहे जाते हैं बिफोर क्राइस्ट, और इसके बाद के कहे जाते हैं एडी, ठीक है, एडी कहे जाते हैं। तो Vardhaman Mahavir occupy an important place in history, no doubt. History of ancient India में इनका बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। He was born in 540 BC। कहाँ पे हुआ था ये सवाल बनता है, तो कुंडग्राम में। गाइज जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, जैसे ये मैंने ईयर हाईलाइट किया है, ये कुंडग्राम हाईलाइट किया है, वो स्पेशल आपके फोकस में होना चाहिए, क्योंकि ये सवाल आपके एमसीक्यू के फॉर्म में आ सकता है। तो इनका जन्म जो है महावीर का 540 बीसी में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? कुंडग्राम में, जो कि वैशाली के पास पड़ता है, वैशाली के पास पड़ता है। इनके फादर का नाम था सिद्धार्थ और ये एक क्षत्रिय प्रिंस थे, ठीक है। सिद्धार्थ साहब की बात कर रहे हैं। सिद्धार्थ जो इनके फादर थे वो एक क्षत्रिय प्रिंस थे। कहाँ के? ऑफ कश्यप गोत्र, कश्यप गोत्र था इनका, क्षत्रिय किंग थे। And was the head of the Jantrik clan. ये भी पूछता है कौन से क्लैन से बिलोंग करते हैं महावीरा, तो ही बिलोंग टू जांत्रिक क्लैन। और ये लिच्छवियों के कुंडग्राम में ये क्लैन हुआ करता था। आपको पता होना चाहिए कि लिच्छवियों में बहुत सारे क्लैंस हुआ करते थे, जिसमें बज्जी क्लैन, लिच्छवीज क्लैन और जांत्रिक क्लैन, इसके अलावा और भी क्लैन थे, बट जांत्रिक क्लैन से बिलोंग करते हैं यहाँ पे महावीरा। इनकी मदर का नाम त्रिशला था। She was also known as Priya Karini, Priya Karini और विदेहा दत्ता, ठीक है। तो ये भी पूछ सकता है, वैसे ज़्यादा फेमस त्रिशला ही है, लेकिन क्या पता आपके एग्जाम में किसी एग्जामिनर को ज़्यादा चुल हो गई और उसने प्रिया करिनी डाल दिया या फिर विदेह दत्त डाल दिया, तो आपको पता होना चाहिए। She was the daughter of king Chetak. Chetak कहाँ का शासक था? वैशाली का शासक था। चेटक की डॉटर थी, पुत्री थी, ठीक है। Mahavira was married to Yashoda. Yashoda she was the daughter of Simha Varma, Simhavarman king of Kaundi, Kaundinyapura, ठीक है। सिंहवर्मन किंग ऑफ कौंडिन्यपुरा के यशोधरा से, यशोदा से इनका शादी हुआ था। uh, इनको एक डॉटर भी थी जिसका नाम था Anoja, Anoja and she was married to Jamali. Jamali जो इनके पहले शिष्य हुआ करते हैं, ठीक है। जमाली ही बाद में इनके पहले शिष्य बने थे। सो महावीरा रिनाउंस्ड, इन्होंने घर त्याग दिया तीस साल के उम्र में। तीस साल की उम्र में इन्होंने ही रिनाउंस्ड द फैमिली एंड तब रिनाउंस किया था जब इनके पेरेंट्स का देहांत हो गया था। And he became an ascetic and proceeded in search of truth, क्योंकि इनको ट्रूथ की जानकारी के लिए uh, मतलब घूमना पड़ा और काफ़ी कठिन तपस्या करनी पड़े। Finally he attained it through the Kaivalya. Kaivalya का मतलब होता है परफेक्ट नॉलेज, तो ये भी पूछता है what is the meaning of Kaivalya. So the meaning of Kaivalya is perfect knowledge.
इनको जो ये नॉलेज मिला था it was under a tree that is of sal tree on the bank of Rijupalika. ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि निरंजना नदी के किनारे पे बुद्ध को मिला था ज्ञान का प्राप्ति पीपल के पेड़ के नीचे, इनको मिला था साल के पेड़ पेड़ के नीचे, कहाँ कौन से बैंक के रिवर रिवर के बैंक पे, तो ये था रिजुपालिका। और ये पड़ता है रिजुपालिका जो है जृम्भिक ग्राम, जो कि ईस्टर्न इंडिया में पड़ता है, at the age of forty two, forty two बयालीस साल के एज में इनको ये ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, जिसे परफेक्ट नॉलेज कहा जाता है और कैवल्य भी कहा जाता है। सो फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, कैवल्य की प्राप्ति हुई, ही वॉज कॉल्ड जीना और जितेंद्रिया, जिन्हों जिनको कहा जाता है कि अपने इंद्रियों को जीत लिया। One who conquered his senses is called Jitendra. So Nirgranth that is free from all bonds, ठीक है, ये भी कहा जाने लग गया इनको। कैवलीन मतलब supreme omniscient, omniscient, supreme omniscient, and Arahant means blessed one, and Mahavira the brave. ये सब नाम इनको कैवल्य की प्राप्ति के बाद मिला है। So Mahavira preached for thirty years and died at the age of seventy two in 468 BC at Pavapuri. Pavapuri कहाँ पड़ता है? ये राजगृह के पास ही पड़ता है, पावापुरी राजगृह के पास ही पड़ता है। चलिए अब हम देखते हैं Jain philosophy. So Mahavira delivered his first sermon, कहाँ पे दिया? तो ये दिया बिपुलाचला पे, बिपुलाचला, ठीक है। फर्स्ट सरमन इनका बिपुलाचला माउंट है, वहाँ पे इन्होंने दिया था। He had eleven disciples, eleven disciples, ठीक है। गांधाराज, गांधाराज कह लेंगे, डिसाइपल तो नहीं कहेंगे। Eleven Gandharas, that is just a second, Indrabhuti Gautam, इसके अलावा अग्निभूति, भावभूति, आर्य आर्यव्यकता, सुधर्मा, मंदी, मंदिका, मौर्यपुत्रा, अकाम्पी, अचल भरता, मेदराया और प्रभासा, ये सब इनके क्या थे? इंटरप्रेटर्स थे या फिर गांधार जिसे कहते हैं। All these Gandhars were inhabited of different place of Bihar, ये सब बिहार से ही बिलोंग करते हैं। And Mahavira visited various places in Bihar such as Champa. Champa जो कि अंग की राजधानी है, ठीक है, चंपा जो उस समय अंग हुआ करता था उसकी राजधानी थी, जिसे वेन सांग ने चेम्पो कहा था, चेम्पो ये भी पूछता है। And Nalanda also he visited, he also visited Vaishali, Pavapuri, Gaya, Rajgriha, and ये सब इनके इंटेंस एक्टिविटी के सेंटर हुआ करते थे। इन सब जगहों पे ज़्यादा घूमते थे और यहाँ पे प्रवचन वगैरह ये दिया करते थे। So Mahavira delivered his sermon in अर्ध मगधी। लैंग्वेज क्या था इनके सरमन का? ये था अर्ध मगधी, अर्ध मगधी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी पूछता है। So Mahavira had close relation with Bimbisara. Bimbisara उस समय हर्यक वंश का संस्थापक हुआ करता था and he was also the king of Magadha. And relation कैसे बना? बिकॉज चेटक की सिस्टर से इसका शादी हुआ था बिंबिसार का, और चेटक की पुत्री से शादी हुआ था किसका? महावीरा का, ठीक है, महावीरा की मम्मी का, सॉरी महावीरा की मम्मी का चेटक की पुत्री से शादी हुआ था, और बिंबिसार का चेटक की सिस्टर से शादी हुआ था। तो कहीं ना कहीं रिलेशन बनता है इसमें। एंड द की दादी वाहना जो था, दादी वाहना द किंग ऑफ चंपा, इस इनसे भी इनका रिलेशनशिप अच्छा रहा। And Satavika the king of Kausambi, he was also one of the close to Mahavira, which facilitated the spread of new religion. अब देखिए किंग से, किंगों से, आसपास के एरिया के किंग से अगर अच्छा रिलेशन हो जाए तो ऑब्वियसली आपका जो रिलीजन मूवमेंट है, रिलीजियस मूवमेंट है, वो डेफिनेटली स्प्रेड होगा और इससे महावीर को काफ़ी फ़ायदा हुआ। तो टीचिंग्स क्या थी jainism की वो देखते हैं। पांच महाव्रत था इसमें, जिसे बोलते हैं five vows of jainism, five vows, vows of jainism, that is पांच महाव्रत। तो ये था अहिंसा, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपग्रह, और ये वाला पांचवा जो है ये महावीर ने खुद जोड़ा था, दैट इज चैस्टिटी या फिर ब्रह्मचर्य। तो अहिंसा को नॉन वायलेंस, सत्य को ट्रूथ या फिर नो लाइज, अस्तेय को नॉन स्टीलिंग। ये पूछता है, इसलिए मैं बार बार रिपीट क्यों कर रहा हूँ, बिकॉज ये पूछ लेता है कि what is the meaning of asteya, तो उसमें दे देगा non violence, truth, non stealing, non possession. तो यू शुड नो कि अस्तेय मतलब नॉन स्टीलिंग होता है, अप, अप, अपरिग्रह का मतलब होता है नॉन पोसेशन, और ब्रह्मचर्य का मतलब होता है चैस्टिटी। तो ये इनके पांच, अ, जो है वोज ऑफ, अ, jainism थे, बहुत important. So only the last principle was added by Mahavira, already discussed, and others were propounded by Parshvanath. So the five principle or vows when observed by a monk strictly are called Mahavrata, Mahavrata बोलते हैं. And when observed by a common follower is in a less religious manner are called Anuvrata. So this is also important. एक बहुत ही रिगोरस कोई फॉलो कर रहा है, स्ट्रिक्टली फॉलो कर रहा है कोई मॉन्क, तो वो महाव्रत कहलाएगा। और कोई ऐसे ही मतलब कॉमन मैन है, वो कहता है कि ठीक है मुझे jainism में विश्वास है और लेस रिलीजियस है, तो उसे अनुव्रता कहते हैं। अब देखते हैं त्रिरत्न क्या है, three gems of jainism. So the ultimate goal of jainism is realization of nirvana, और जिसे मोक्ष भी कहते हैं, मोक्ष की प्राप्ति के लिए सब करते थे, which can be attained by following the Triratna, and that Triratna is, what is it? सम्यक ज्ञान। सम्यक ज्ञान का मतलब है राइट नॉलेज, ठीक है। सम्यक ज्ञान मीन्स व्हाट? सम्यक ज्ञान मीन्स राइट नॉलेज, सम्यक विश्वास मीन्स राइट फेथ, एंड सम्यक कर्म that is right conduct और action. So these three are called Triratna, and this is important to मोक्ष के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट था, ठीक है, निर्वाण या फिर मोक्ष जिसे कहते हैं। सो थ्योरी ऑफ स्यादवाद क्या है, मे बी थ्योरी भी बोलते हैं। This this theory is extremely important, ये आपके मेंस में भी सवाल बन सकता है इससे रिलेटेड, या फिर आपके प्रीलिम्स में भी सवाल बन सकता है। तो what is the theory of स्यादवाद, जिसे हम मे बी भी कहते हैं। तो in Jainism reality is characterised by अनेक अनेकता और प्लुरैलिटी। इसका मतलब ये है कि ये ये मानते थे कि जो भी जजमेंट होता है ना, वो ऐसा नहीं हो सकता कि यही होगा, आप ये किसी भी चीज़ को हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ नहीं कह सकते, मे बी कहना ज़्यादा अच्छा होगा। तो ये ही इसे कहते हैं स्यादवाद। So all our judgments are necessarily relative, there is no certainty, there is no certainty, इस पर फोकस कीजिए, सर्टेनिटी कुछ भी नहीं है in any knowledge, and स्यादवाद is the wisest course to adopt, ठीक है। स्यादवाद मतलब मे बी हो सकता है, ठीक है। So to every question, but आज के डेट में ये सब नहीं चलता है। कोई भी किसी को किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो, आप कह दोगे ना कि इसका क्या है, कोई पूछ लिया कि आ, अच्छा ये बताओ ये क्या है, तो आप बोलेगे मे बी ये हो सकता है वो हो सकता है, तो कोई बोलेगा अरे यार मूर्ख है ये तो। But in that parlance Jainism के हिसाब से it was the right और the wisest course to adopt. So to every question the correct reply is syad perhaps, means maybe, and there can be no absolute judgment on any issue. So Jain believe in dualistic philosophy of Jina, that is eternal soul, and, and Ajiva, that is eternal element. ठीक है, ये दो ही चीज़ में विश्वास करते थे, मतलब बोलते थे कि एक तो आपकी आत्मा है और दूसरा आपका बॉडी है, that is eternal element. So the gene act as and the, so the gene acts and is affected by acts. It is the knowing self, the ajiva, in atomic and unconscious manner. चलिए अब देखते हैं जैन कॉस्मिक साइकिल क्या था। So each cosmic cycle is divided into two halves, the ascending that is Utsarpini and descending that is Avasarpini. So at present we are in the phase of descent, descent, ठीक है। तो इसमें सिंपल शब्दों में समझो कि कॉस्मिक साइकिल क्या है। बोला कि एक तो उत्तर पीनी है असेंडिंग और डिसेंडिंग, मतलब आप जियोगे तो एक समय आप बहुत उत्थान पे जाओगे, फिर आप धीरे धीरे नीचे आ जाओगे और आपकी लाइफ खत्म हो जाएगी। तो this is called cosmic cycle. So what is royal patterns of Jainism? Royal pattern कहाँ कहाँ से मिला? चेटक लिच्छवियों की तरफ से तो मिला ही, बिकॉज इनका तो संबंध ही था चेटक के साथ। चेटक की जो पुत्री थी इनकी मम्मी थी। इसके अलावा चंद्रगुप्त मौर्य ने इसको पैटर्नाइज किया था jainism को। अमोघ वर्ष ने भी, जो कि राष्ट्रकूटों का शासक था, ही ऑल्सो uh, patronized the Jainism. Kharavela, that is king of Kalinga, जो कि उड़ीसा आज के डेट में माना जाता है, ही also patronized Jainism. Samprati, uh, Ashok के ग्रैंडसन था, ही also patronized, uh, Jainism. Chandra, uh, Chanda Pradyot, that is king of Avanti, also patronized. And royal dynasties of South India such as Gang, Gangs, Kadambas और Chalukyas, these are the royal patrons of Jainism. ठीक है, इन्होंने jainism को अडॉप्ट किया, पैटर्न किया, उसको, उसको माना। Now will talk about the division of Jainism, क्योंकि हम जानते हैं कि jainism में दो डिवीजन हुआ और एक श्वेतांबर बन गया और दूसरा बन गया दिगंबर। तो कैसे हुआ, उसका प्रोसेस क्या था, क्यों हुआ, वो सब जानते हैं। So according to Jain literature Parishishta Pravana, Parishishta Pravana से सवाल आता है कि किस, अ, अ, जैन लिटरेचर में मेंशन किया गया है कि एक बहुत बड़ा फेमिन आया था मगध में, तो ये क्वेश्चन बनता है। और ये जो, अ, लिटरेचर है इसका नाम है Parishishta Pravana. So according to Jain literature Parishishta Pravana, a severe famine occurred in Magadh 200 years after the Mahavira's death. In order to protect themselves, many Jainas migrated to कहाँ पे, श्रवण बेलगोला, जो कि कर्नाटक में पड़ता है। ठीक है, बिहार में आया मगध में फेमिन, और उनको फेमिन में मरने से बचाने के लिए इनको लेके चला गया, कुछ जैन जो है माइग्रेट कर गए कहाँ पे, श्रवण बेलगोला जो कि कर्नाटक में है, under the leadership of Bhadrabahu. और यही नहीं, इसमें, अ, चंद्रगुप्त, अ, मौर्य भी, मौर्य भी गए थे। So the rest of them जो नहीं गए थे, बिहार में रह गए थे, stayed back in, back in Magadh under the leadership of Sthul, uh, Bahu. ठीक है, वो रह गए थे मगध में। सो द इमिग्रेंट जैन्स जो यहाँ से गए थे श्रवण बेलगोला साउथ इंडिया में, अ, उन्होंने वहाँ पे स्प्रेड किया jainism को साउथ इंडिया में। And numerous Jaina monastic establishments called Basadis camp up in Karnataka and were granted land by king of their for their support. तो ऐसे करके साउथ में फैल गया ये जैन धर्म। सो जब फेमिन ख़त्म हुआ आफ्टर 12 ईयर्स, सब इमिग्रेंट्स जो थे वो बा-, वापस मगध आए, मगध आए। व्हेन दे डेवलप्ड डिफरेंसेस, आने के बाद उनके बीच में डिफरेंसेस हो गई लोकल जैन से, बोले तुम लोग तो वहाँ चले गए थे, ऐसे वैसे आपका धर्म बदल गया, ये हो करके आपने कुछ और ही प्रोपोगेट किया है। तो इनके बीच में डिफरेंसेस आ गए, जो पहले से रुके थे मगध में और जो गए थे उधर वो वापस आए, और इन दोनों ग्रुपों के बीच में डिफरेंसेस आ गए। So those who returned from south claimed that even during the famine they had strictly observed the reli-, reg-, religious rules, और यहाँ वाले बोल रहे थे नहीं तुम लोगों ने नहीं फॉलो किया होगा। So in order to sort out the differences, to compile the teachings of Jainism, a council was convened in Pataliputra, but the southern Jains boycotted it. ठीक है, इसको बाइकाट कर दिया साउदर्न जैन्स ने।
and refused to accept its division. So from now onwards, Southern Jainas began to be called Digambaras. Digambaras ऐसे लोग होते हैं जो कुछ भी नहीं पहनते हैं, अपने शरीर पे कोई वस्त्र ही नहीं डालते हैं, बिल्कुल नेक्ड रहते हैं, अभी भी मिल जाएंगे आपको, बिल्कुल नंगे घूमते हैं। एंड मगध वाले जो जैन रुक गए थे वो श्वेतांबर कहलाए, क्योंकि वो श्वेत कलर का यानी कि वाइट गारमेंट्स पहनते थे। आज भी आपको मिलेंगे ये लोग वाइट कपड़ा लपेटे हुए घूमते हैं, ठीक है। सो ये कुछ डिवीजन हो गया श्वेतांबर और दिगंबर का, ठीक है। भद्रबाहु ने और स्थूलभद्र ने ये करवाया था। स्थूलभद्र लेके चले गए थे कहाँ पे, सॉरी एक बार मैं और आ, आपको कंफर्म कर देता हूँ। हम्म, भद्रबाहु लीडरशिप में लेके चले गए थे श्रवण बेलगोला, और स्थूलभद्र इधर ही रह गए थे। तो इन दोनों की ये करामात है कि भद्रबाहु वाले जो गए थे श्रवण बेलगोला वापस आए और नहीं एक्सेप्ट किया उन्होंने कि भैया डिफरेंसेस हो रहे हैं तो ठीक है हम लोग दिगंबर हो गए, ये लोग नग्न रहने लगे। और स्थूल बाहु जो थे वो श्वेतांबर हो गए, जो कि वाइट कपड़े वाइट क्लॉथ्स पहनते थे। चलिए अब देख लेते हैं एक बार जैन काउंसिल्स के बारे में। तो दो ही इसमें काउंसिल हुआ है अभी तक। फर्स्ट जैन काउंसिल हुआ था तीन सौ बीसी में, और इसके प्रेसिडेंट थे स्थूल बाहु, स्थूल बाहु जो कि डिसाइपल थे शंभु, शंभुत विजया के, ठीक है। स्थूल बाहु जो कि डिसाइपल थे संभुत विजया के। एंड ये जो काउंसिल हुआ था it was happened in it it has happened in Pataliputra, modern Patna की बात करें तो। And what was the result? Result इसका था कि Jainism divided into two sects, that is Digambar and Shwetambar. And इसी में कंपाइलेशन हुआ था बारह बारह अंगाज का, जो कि जैनों के सबसे इंपॉर्टेंट लिटरेचर का पार्ट है। सेकेंड जैन काउंसिल हुआ था गुजरात में, बल्लभी में, गुजरात बल्लभी में 512 एडी में। एंड इस समय प्रेसिडेंट थे देवर्धि समर सम समर श्रमना, ठीक है, समर समरा श्रमना, बल्लभी गुजरात में हुआ था। रिजल्ट इसका क्या हुआ? Jain literature was given a definite shape in which it's it is found even today. तो अभी प्रेजेंट जैन जो है वो यही से कहीं ना कहीं इंस्पायर्ड है, इसी उससे रिलेटेड है, ठीक है। So after just a second, so after his return from south, Bhadrabahu जो थे, भद्रबाहु ही तो लेके गए थे श्रवण बेल बेलगोला जो कि कर्नाटक में पड़ता है। So after his return from south, Bhadrabahu had retired to Nepal and now Sthulabhadra was the last man who knew all 14 Purvas, that is old text, in which the teachings of Mahavira were collected. So he had learnt them all from the Bhadrabahu, but was prevented to teach the last four, last four to his successors.
In view of the danger of loss of sacred scriptures, Sthulabhadra, Sthulabhadra called a council at Patliputra, Patliputra वाले काउंसिल में, in which 10 Purvas were rearranged in 12 angas. The present scripture of Jaina in simply is simply rearrangement of the first 11 angas made in Vallabhi, the 12th angas anga having already been lost by that time. ठीक है, तो अभी 11 अंगों से ही ये बना टोटल। ठीक है, 12वां जो है लॉस हो चुका है। अब हम देखते हैं कंट्रीब्यूशन ऑफ jainism लिटरेचर में देखते हैं क्या कंट्रीब्यूशन है। So both Shwetambar and Digambar sect called their sacred books the Agama Siddhanta. Agama Siddhanta. The sacred literature of Shwetambaras is written in the form of Prakrit called Asra और अर्धमगधी। तो यही लैंग्वेज यूज हुआ करता था। And is classified as follows, जैसे कि 12 अंगा है इसमें, 12 उपंगा है, 10 प्रकीर्णाज है, 6 जो है इसमें छेद सूत्रा है और 4 मलु सूत्रा है, मला सूत्रा है, ठीक है, मूला सूत्रा। और 6, अ, इसमें जो है कुछ मिसलेनियस टेक्स्ट है जिसमें, अ, कल्प सूत्रा है which forms a part of fourth, uh, Chhed Sutra, this was written by Bhadrabahu. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। पूछा जाता है कि कल्प सूत्रा को किसने लिखा था, so it was written by Bhadrabahu himself. And Antara Katha या फिर अंतरकथा, अ, समग्रह ये लिखा था राजशेखरा ने। एंड कथा रत्नाकर ये लिखा था हेम विजया ने, हेम विजया ने। एंड कथा अशोका, कथा अशोका एंड पंचसती ये लिखा था प्रबोध संब-, संबंधा बाई किसके द्वारा, सुभाषिल गनी, सुभाषिला गनी, सुभाषिला गनी, ठीक है। ये नाम थोड़ा अजीब सा लगता है बट थोड़ा बहुत देखोगे तो याद हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा भी कुछ और हैं जैसे कि परिशिष्ट प्रवणा, प्रशिष्ट प्रवणा और Sthavirvali Charita was written by Hemchandra which is an appendix to Trisist, uh, Trisasasti Salaka Purusha Charitra. फिर आता है थेरावली बाई मेरू तुंगा। इसके अलावा Padma that is, uh, Padmacharita by Bimal Suri and Prameya, Prameya Kamal Martand इसको लिखा था प्रभा चंद्र ने। तो ये कुछ कंपाइलेशन है इनकी। अब हम देखेंगे buddhism के बारे में।